अनुपुर्ट जिले की कोत्मा विदान सभा से कॉंग्रेस की जनक्रोश यात्रा चुईस सितंबर को प्रवेश हुई जहां ठाकुर बाबा धाम के पास लगाए गए मंच से जनता को संबोधित करने के दौरान इन तक के प्रदेश अद्यक्ष महामंडलेश्वर लक्षमन दास बालियोगी ने गाना गाते हुए शब्दों ही शब्दों में कोत्मा विधायक सुनील सराफ को लायक नहीं कह दिया अब ऐसे में कोत्मा की राजनिती गर्मा गई है सोशल मेडिया से मिल रही प्रतिक्रियाओं के दौरान कुछ ने बालियोगी को अपने हकीकत बताने को कहा इस बीच जनक्रोष प्रभारिपूर मंत्री वर्तमान विधायक CWC के सदस से कमलेश्वर पतेल ने कहा लोग परिवतन चाहते हैं कोंग्रेस की सरकार बने लोग चाहते हैं कोत्मा में भी कोंग्रेस जीते एक तरफा महौल है कोत्मा विधायक जीतेंगे आप भी सुनिया अचारे लक्षमन दास बालियोगी ने गाए हुए गाने के शन को बला की है मूरत है जो भी साथी थे लगवक लगवक उनने सथी को अलग कर दिया तेख के साथी आदों के साथ नहीं है जो आर्थिक रूप से भी मदद किये थे उनको भी जो उनोंने प्रताडित किया तो साती संगाती बला की है मूरत, सारे संगठन को ठोकर मैं मारू, चाहूं मैं जिसकी इज़त उतारू, कहती है दुनिया भिधायक हूँ मैं, जुल्मी बड़ा दुखे दायक हूँ मैं, भिधायक नहीं नालायक हूँ मैं तो हमारे लिए बड़ी जो है